आप सभी कलाकार बंधुओं का Royal Sangeet चैनल पर स्वागत है। मेरा नाम विशाल और आज मैं बताऊंगा the voice India audition के बारे में कि ये audition कब निकलने वाला है और इनके बारे में जितना भी जानकारियां हैं इस वीडियो आप पे आप लोग को मिलने वाली है, इसलिए इस वीडियो को आप लोग अंत तक देखिएगा। और मेरे चैनल में नए आए हैं या फिर अभी तक सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को नहीं दबाए हैं तो दबा दीजिएगा इस, क्योंकि लेटेस्ट अपडेट आप लोग को मिलती रहती है audition से रिलेटेड और डांसिंग, एक्टिंग जितने भी auditions होते हैं उस पर मैं कवर करता हूं और जब भी audition के अपडेट्स निकलते हैं उसके बारे में आप लोग को बताता हूं। तो चलिए बिना कुछ देरी किए आप लोग को the voice India audition के बारे में बताता हूँ गाइस। जैसे कि आप सभी को पता है कि the voice India audition एक बहुत ही पॉपुलर रियलिटी शोज है, शो है जो कि दिखाया जाता है स्टार प्लस पे, ठीक है, स्टार प्लस हॉटस्टार डिज्नी पर दिखाया जाता है गाइज। अगर आप लोग को नहीं पता तो मैं आप लोग को बता दिया। तो यहाँ पे पहले मैं आज आ, बता देता हूँ कि इसमें एज क्राइटेरिया क्या रहता है। देखिए एज क्राइटेरिया इसमें ज़्यादातर लिमिटेड नहीं रहता है। इस यहाँ पे क्या रहता है, लगभग 16 ईयर से स्टार्ट होता है। जी हाँ गाइस, 16 ईयर से स्टार्ट होके लगभग आपका कोई एज लिमिट यहाँ पे नहीं दिया गया है। जब भी मैं नेट पे सर्च करता हूँ कि एज लिमिट तो 16 इयर्स एबव बोलता है, तो इसीलिए मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि अगर 16 ईयर्स से अगर आप एबव है तो आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। कैसे पार्टिसिपेट कर सकते हैं चलिए आप लोग को बताते हैं गाइज। इसके बारे में मैं आप लोग को एक फैक्ट्स के बारे में बताता हूँ कि इसका किस तरह का audition होता है, किस तरह से लिया जाता है। जैसे कि आप सभी को पता ही होगा कि indian idol में अलग होता है, राइजिंग स्टार में कुछ अलग होता है और the voice India में कुछ अलग होता है। तो इसमें क्या होता है कि जैसे कि हर कोई सोचता है, ठीक है, हर कोई सोचता है कि मैं टीवी पे पहले audition देने चला जाऊंगा, बट इस तरह से नहीं होता है। आपका पहले ग्राउंड में audition होता है, उसके बाद ही आप टीवी पे पहुंचते हैं। जी हाँ दोस्तों, पहले आप लोग का जो audition होता है वो ऑनलाइन होता है, उसके बाद आप लोग ऑफलाइन देते हैं, उसके बाद ऑफलाइन देने के बाद बहुत राउंड पार होने के बाद फिर आपका आता है टीवी राउंड। तो तो इस तरह का क्रॉस किस तरह से करेंगे, देखिए ये audition जब भी निकलता है मैं आप लोग को बताता हूँ, इसलिए आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा ताकि आप लोग को लेटेस्ट से लेटेस्ट अपडेट आप लोग को जल्द से जल्द मिल सके। तो इसी तरह से आप लोग को एक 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 जो राउंड होता है audition राउंड, वो क्रैक करते हुए जाना रहता है। उसके बाद आप लोग टीवी राउंड पे पहुंचते हैं। देखिए टीवी राउंड में उसके बाद पहुंचने के बाद, टीवी में पहुंचने के बाद क्या होता है, देखिए वहाँ पे बहुत सारे कैमरे कैमराज लगे होते हैं, वहाँ पे आपको परफॉर्म करना पड़ता है। और जब आपको मुंबई बुलाया जाता है तब वहाँ पे क्या होता है कि आपको पहले जजेस के सामने नहीं गाने दिया जाता है, पहले आप लोग को एक इंटरव्यू देना पड़ता है या फिर आप लोग से पूछा जाता है कि आप लोग किस तरह का गाना प्रिपेयर करते हैं, किस तरह का गाना गा पाते हैं, सब कुछ आपका देख लिया जाता है। उसके बाद क्या होता है कि जजेस के पास आप लोग को गाने को बोला जाता है, उसके बाद कैमरा से रिकॉर्डिंग होता है, सब कुछ होता है गाइज। चलिए एक एक करके सब बताते हैं, ठीक है। तो क्या होता है कि बहुत सारा कैमरास लगा हुआ रहता है, उसके बाद क्या होता है कि आपको जजेस के सामने audition देना रहता है। तो यहाँ पे क्या होता है एक्चुअल में जो होता है, जैसे कि जजेस जो होते हैं, तो यहाँ पे एक्चुअल में क्या होता है, जो जजेस होते हैं, जो थ्री या फिर फोर जजेस होते हैं, वो आपको मतलब दिखेंगे नहीं, ठीक है। बैक साइड आप लोग को दिखेगा चेयर का। तो एक्चुअल में जो इसका audition होता है blind audition होता है गाइज। blind audition किस तरह से होता है लगभग मैं आपको चलिए बता दूं। blind audition ऐसा होता है कि जजेस आपको देखेंगे नहीं, पीछे मुड़कर बैठे हुए रहेंगे, ठीक है। और आपको क्या करना है, अपने आवाज़ के दम पे आप लोग को जजेस को ऐसे घुमाना है ताकि आप लोग को दिखे वो, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग को करना है ताकि आपका आवाज़ में दम होना चाहिए, तभी जजेस आपको आपको सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो इस तरह से जो होता है, फोर लगभग फोर जजेस रहते हैं, उसमें आप लोग को क्या करना पड़ता है, उसमें आप लोग का जो टैलेंट होता है वो दिखाना पड़ता है। जैसे कि आप लोगों को मैं जजेस का नाम जैसे कि थे शान रहते हैं, शान सर, हिमेश सर, उसके बाद और भी मिक्का सर, और भी बहुत सारे जो हैं जज रहते हैं। तो उनको आप लोग को इम्प्रेस करना पड़ता है, तभी जाके क्या होता है कि वो चेयर से मुड़ते हैं इस तरह से। उसके बाद आपको बोलते हैं कि आ, आप मेरे टीम में आ जाइए, आप मेरे टीम में आ जाइए। तो इस तरह से आपको बोला जाता है। तो उसके बाद आप क्या डिसाइड करते हैं, आपको जो अच्छा लगता है। अगर कोई जजेस मुड़ते हैं तभी आप वहाँ पे सिलेक्ट हो पाएंगे। जी हाँ गाइज, अगर चारों जजेस मुड़ गए आपके उधर तो आप किसी को भी चुन सकते हैं। अगर एक जजेस इधर घूमे हैं तो एक जजेस से के पास ही जाएंगे, दो जजेस घूमेंगे तो उसमें से आप लोग को चुनना पड़ता है किसके पास जाएंगे। इसलिए ये आप लोग को पहले ही अगर आप डिसाइड कर लेते हैं तो ये एक अच्छी बात होती है, ठीक है। आपके शान के टीम में जाना है कि हिमेश के टीम में जाना है या फिर किसके टीम में जाना है, तो ये आपको पहले ही डिसाइड कर लेना पड़ता है, तभी आपका कन्फ्यूज़न जो है वो होता नहीं है गाइज। तो इसी तरह से आपको यहाँ पे audition देना रहता है।